इस क्वेश्चन में हमसे रिट्स के बारे में पूछा गया है, जिसमें जो है सबसे पहला स्टेटमेंट कहता है क्वेरांटो रिट के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें ये कह रहे हैं कि जो aggrieved पर्सन है, जो सफरर है, वही पर्सन जो है क्वेरांटो रिट को जो है इशू कर सकता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि mandamus जो है ये किसी प्राइवेट individual के लिए जो है इशू नहीं हो सकता है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है certiorari जो है ये एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के लिए भी जो है इशू हो सकता है। तो तीन स्टेटमेंट हमारे पास दिए गए हैं, आ, इनके बारे में जो है आ, हमें पूछे गए हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में इसके बारे में बताएंगे। और यदि मैं इसका आंसर बताऊं तो पहला स्टेटमेंट जो है Quo Warranto ये कोई भी इशू कर सकता है, mandamus जो है ये प्राइवेट individual के लिए आ, जो है नहीं इशू होता है, ये सही है। और तीसरा स्टेटमेंट certiorari जो है ये एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के लिए अब होता है। 1991 के एक जजमेंट में जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसको अलाउ किया था। पहले क्वासी जुडिशियल और जुडिशियल बॉडीज के लिए ही सिर्फ certiorari जो है इशू होता था।